Hi students, our new chapter is exponent and power. What are the exponent and power? देखिए, कुछ नंबर्स बहुत बड़ी होती हैं जिनको हमें रीड करना डिफ़िकल्ट हो जाता है, तो उनको हम एक्सपोनेंट यानी कि बेस और पावर की फॉर्म में लिखकर रीड करना आसान हो जाता है और उनको उस फॉर्म में हम लिख सकते हैं। जैसे कि मास ऑफ अर्थ है। अब देखिए मास ऑफ अर्थ कितना होता है, इतने केजी होता है, ठीक है, मास ऑफ अर्थ। और ऐसे ही distance between sun and Saturn जो है वो कितने हैं, इतने इतनी है। और इसको भी अगर हम रीड करेंगे तो डिफ़िकल्ट है। तो ऐसी बड़ी बड़ी नंबर्स को हम एक्सपोनेंट यानी कि पावर की फॉर्म में लिखकर रीड करना आसान हो जाता है। जैसे ऑब्जर्व करते हैं, जैसे हम ये नंबर लिखी हुई है, चलो हम स्मॉलेस्ट ही ले लेते हैं, टेन थाउजेंड है। जैसे टेन थाउजेंड कितने, कितनी जीरो है, फोर, तो ten into ten into ten into ten, four time ten आ जाता है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, ten raise to power four. कितने टाइम्स है, वन टू थ्री फोर, यानी कि फोर टाइम है, तो ten raise to power four. अब ये जो टेन है, ये क्या लिखा है, इसको क्या माना जाता है, ये क्या है, बेस है, और जो पर ये क्या है, पावर है, यानी कि exponent. Ten is called base and four is called power. ऐसे ही ये है, ये क्या है, ten raise to power seven है, तो ये क्या है, बेस, और ये क्या है, एक्सपोनेंट है। ओके, एटी वन, एटी वन को अगर हम एक्सपोनेंशियल फॉर्म में ही लिखते हैं तो कितना, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में कैसे लिखा जाता है, इनके प्राइम फैक्टर बनाकर उसके बाद हम लिख सकते हैं, प्राइम फैक्टर बनाकर भी। ओके, जैसे एटी वन है, थ्री से डिवाइड हो जाता है, तो थ्री से कितना, twenty seven, twenty one three से डिवाइड हो जाता है कितना, नाइन, नाइन किसे डिवाइड हो जाता है, थ्री से थ्री, फिर थ्री से वन, यानी कि फोर टाइम्स थ्री, यानी कि कितना आ जाएगा, three into three into three is equal to three raise to power four. या फिर इसका सेकंड मेथड भी है, एटी वन जो हो किससे डिवाइड हो जाता है, नाइन से, तो कितना लिख सकते हैं एटी वन को, एटी वन को नाइन इंटू नाइन भी लिख सकते हैं, और nine raise to power two भी हम लिख सकते हैं। ओके, अगर हम three raise to power four लिखते हैं तो थ्री क्या है, बेस है, और फोर क्या है, एक्सपोनेंट है। ठीक है, सिमिलरली सिक्सटी फोर है, सिक्सटी फोर के भी हम प्राइम फैक्टर बनाकर टू की पावर की फॉर्म में लिख सकते हैं, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखना चाहें टू से ऐसे प्राइम फैक्टर बनाकर टू से थर्टी टू, थर्टी टू से को टू से डिवाइड करते हैं ऐसे, ये क्या है, प्राइम फैक्टर फॉर्म है। टू कितने टाइम्स है, one two three four five six, two into two into two into two into two, कितने टाइम्स, सिक्स टाइम्स, तो कितना हो जाएगा, two raise to power six. Okay, और ऐसे ही अगर हम चाहें तो दूसरा मेथड क्या है, सिक्सटी फोर को चाहे तो फैक्टर क्या बना सकते थे, एट इंटू एट, यानी कि eight raise to power two भी हम इसको लिख सकते हैं। या फिर Four into four into four यानी कि four raise to power three भी हम लिख सकते हैं, ठीक है। ये क्या है, इसकी एक्सपोनेंशियल फॉर्म है, ठीक है, सिक्सटी फोर की। और ऐसी अगर हमें वैल्यू निकालनी होती है, देखिए अगर एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिखी हुई है कोई वैल्यू और उसको हम सिंपल फॉर्म में लिखना चाहें, जैसे minus two raise to power three negative भी है, तो देखिए बच्चे कई बार गलती कर देते हैं कि इसको माइनस टू पावर के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, पा, पावर के साथ मल्टीप्लाई नहीं करना है। इसका मतलब क्या है, माइनस टू को मल्टीप्लाई करना है थ्री टाइम्स, किससे, माइनस टू से ही। Minus two into minus two into minus two, three time negative है, negative negative positive, positive negative negative. अगर नेगेटिव की मल्टीप्लाई करते हैं ओड टाइम, ओड का मतलब वन थ्री फाइव सेवन, तो क्या आएगा, negative. Okay, two into two into two, two two जो फोर टू जो eight. Okay, minus three raise to power two, फिर वही है, कई बार बच्चे गलती कर देते कि माइनस थ्री के और टू की मल्टीप्लाई कर देते माइनस सिक्स, वो गलत है। इसका मतलब क्या है, minus three raise to power two मतलब क्या है, माइनस थ्री को टू टाइम मल्टीप्लाई करना है, कितना हो जाएगा, minus three into minus three is equal to nine, negative negative positive. Okay, तो एक्सपोनेंट एंड पावर यानी कि जो बड़ी नंबर है उनको किसी सिंपल नंबर, छोटी नंबर की पावर की फॉर्म में लिखकर हम रीड कर सकते हैं। जैसे अगर हम ये है फाइव, इतनी बड़ी नंबर है, इसको हम रीड करना चाहें तो हमसे अगर ऐसे नहीं होगा तो हम इसको चाहें तो ऐसे भी लिख सकते थे फाइव नाइन्टी सेवन इंटू जितनी जीरोज हैं उनको टेन की पावर की फॉर्म में, टेन जीरोज कितनी है, three six nine twelve fifteen eighteen twenty one और ये twenty two, five ninety seven into ten raise to power twenty two K G. देखिए अब इसको रीड करना कितना आसान हो गया, हो गया ना। हम इतनी बड़ी नंबर्स को पावर की फॉर्म में लिखकर हम रीड कर सकते हैं। ओके, तो इसलिए हमारा यूज के हम क्या यूज करते हैं, एक्सपोनेंट यानी कि पावर्स का यूज करते हैं बड़ी नंबर्स को स्मा छोटी फॉर्म में रीड करने लायक की फॉर्म में लिखकर। ओके।